Hello friends, good evening to all. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं C H O M C Q series part ten और इसके अंदर कुछ नए और धमाकेदार एम सी क्यू को डिस्कस करेंगे जो सी एच ओ जैसे एग्जाम के अंदर पूछे जाने वाले हैं। लेकिन जो अपने लास्ट लेक्चर अपने पढ़ा था C H O M C Q series part nine के अंदर, उसके अंदर मैंने एक होमवर्क दिया था आप सबको कि जो रेबीज़ की वैक्सीन होती है वो किस टाइप की वैक्सीन होती है, लाइव वैक्सीन होती है, किल्ड वैक्सीन होती है, टॉक्सोइड टाइप की वैक्सीन होती है। और आप में से किसी एक ने भी जवाब इसका नहीं दिया था। इसका मतलब आप पूरा लेक्चर देखते नहीं हो, तो कोई बात नहीं, मैं बता देती हूँ कि रेबीज जो वैक्सीन होती है, जो रेबीज़ का वैक्सीन होता है, रेबीज वैक्सीन जो होती है वो कैसी रहती है, इनएक्टिवेटेड होती है, इनएक्टिवेटेड होती है और किल्ड वैक्सीन होती है। कैसी होती है, इनएक्टिवेटेड और किल्ड वैक्सीन होती है। और आज का हमारा फर्स्ट एमसीक्यू आपके सामने है, India was declared free from small pox in year April 1960 के अंदर, अप्रैल 1980 के अंदर, अप्रैल 1977 के अंदर और अप्रैल 1982 के अंदर। तो जो इंडिया है वो स्मॉल पॉक्स से फ्री डिक्लेयर कब हुआ था, अप्रैल 1977 के अंदर। कब हुआ था, अप्रैल 1977 के अंदर। तो क्योंकि अगर आपको इराडिकेशन पूछे स्मॉल पॉक्स का, इराडिकेशन ऑफ स्मॉल पॉक्स का इंडिया, इंडिया से इराडिकेट कब हुआ, इंडिया को सर्टिफिकेट कब मिला कि अब इंडिया के अंदर कोई केस नहीं है, जड़ से ख़त्म हो चुका है स्मॉल पॉक्स, वो था एट मई, है ना, एट मई 1980 के अंदर, है ना। अगर इराडिकेशन पूछे तो 1980 के अंदर। अगर ये पूछे कि इंडिया को कब डिक्लेयर किया कि अभी स्मॉल पॉक्स का कोई नया केस नहीं है, तो वो है अप्रैल 1977 के अंदर। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, UNICEF was establish in year, है ना, यूनिसेफ जो है ये कब एस्टेब्लिश हुआ था, 1946 के अंदर, 1948 के अंदर, 1960 के अंदर, 1970 के अंदर। तो जो यूनिसेफ है ये कब एस्टेब्लिश हुआ था, 1946 के अंदर। क्या राइट आंसर है इसका, 1946 के अंदर। अगर आपको यूनिफॉर्म की फुल फॉर्म पूछे तो होता है यूनाइटेड, है ना, United Nation, United Nation child, है ना, child emergency fund, child emergency fund, ये क्या है, यूनिसेफ की फुल फॉर्म है। अगर आपको पूछे यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ है तो आपको जवाब देना है न्यूयॉर्क के अंदर। कहाँ है, न्यूयॉर्क के अंदर क्या है, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है। और इस तरीके से आपको सारे प्रोग्राम देखने हैं। डब्ल्यू एच ओ कब आया था 1948 के अंदर, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, स्विट्जरलैंड के अंदर। इस तरीके से सारे ही आपको देखने हैं। कमिटीज़ और जो प्रोग्राम है कम्युनिटी के अंदर वो सारे आपको पढ़ने हैं, क्योंकि वहाँ से हर बार एक से दो एम सी क्यू बनते हैं एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट एम सी क्यू अपना, What is the colour of lochia rubra? जो लोकिया रुब्रा होता है इसका कलर कैसा रहता है? तो लोकिया क्या होता है, एक फीमेल उसकी डिलीवरी के बाद में जो पोस्टपार्टम पीरियड रहता है उस दौरान उनको वेजाइनल डिस्चार्ज होता है, उसको हम क्या नाम देते हैं, लोकिया। तो ये तीन टाइप का होता है, रूब्रा है ना, रूब्रा के बाद जो रहता है वो रहता है सीरोसा है ना, उसके बाद रहता है एल्बा है ना। फर्स्ट फिफ्टीन डे जो डिस्चार्ज रहता है उसको अपन बोलते हैं लोकिया। और लोकिया तीन टाइप का होता है, रूब्रा, सीरोसा और एल्बा। रूब्रा के अंदर जो इनिशियली डिलीवरी के बाद में जो ब्लीडिंग रहती है, रेड ब्राइट कलर की ब्लीडिंग रहती है और बच्चे के और प्लेसेंटा के कुछ क्लॉट होते हैं वो इस ब्लड के अंदर, इस लोकिया डिस्चार्ज के अंदर प्रेजेंट होता है। तो वो कलर कैसा होगा, ब्राइट रेड कलर का होगा। सीरोसा जो होता है इसका जो कलर होता है वो कैसा रहता है, है ना, पिंकिश कलर का रहता है। सीरस ब्लड का जो सीरस वर्ड है इसका क्या मीनिंग होता है, जो नॉर्मल अपने बॉडी का फ्लूइड रहता है पिंकिश कलर का, उस टाइप का जो डिस्चार्ज रहता है वो सीरोसा। और जो एल्बा होता है इसके अंदर डब्ल्यू बी सी का लॉस ज़्यादा होता है और वाइटिश कलर का जो डिस्चार्ज प्रेजेंट होता है वो होता है एल्बा। तो नेक्स्ट एम सी क्यू अपना, Primary prevention include which of the following, है ना। प्राइमरी प्रिवेंशन अपन जब लेवल ऑफ प्रिवेंशन पढ़ते हैं, प्रीमोडियल, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी लेवल के प्रिवेंशन पढ़ते हैं, उसके अंदर ये पूछ रहा है प्राइमरी प्रिवेंशन के अंदर हम क्या करते हैं। अर्ली डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट करते हैं, health promotion and specific protection देते हैं, अर्ली डायग्नोसिस एंड रिहेबिलिटेशन करते हैं, हेल्थ एजुकेशन एंड ट्रीटमेंट करते हैं। तो जो प्रीमोडियल प्रिवेंशन होता है इसके अंदर क्या होता है, किसी तरह का कोई रिस्क फैक्टर नहीं है फिर भी आप ताम जाम कर रहे हो, वो किसके अंदर आ रहे हैं, प्रीमोडियल के अंदर। प्राइमरी के अंदर रिस्क फैक्टर प्रेजेंट है लेकिन आपको किसी तरह की कोई बीमारी नहीं है, लाइक आप इम्यूनाइजेशन करवा रहे हो, वो सब चीज़ें क्या है प्राइमरी प्रिवेंशन के अंदर आती हैं। सेकेंडरी प्रिवेंशन के अंदर क्या होता है कि आप किसी चीज़ को, किसी बीमारी को अर्ली डिटेक्ट करते हो, फिर उसका डायग्नोसिस करके ट्रीटमेंट करते हो, वो प्रोसेस किसके अंदर होती है, सेकेंडरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन के अंदर। टर्सरी लेवल प्रिवेंशन के अंदर रिहेबिलिटेशन चलता है। मान लो किसी पेशेंट को सीवीए हुआ है ना, सेरिब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट हुआ है, उसकी वजह से उसकी वन साइडेड बॉडी पैरालिसिस हो गई या उसका स्पीच चला गया, बोल नहीं सकता, तो उसको जो वो पहले की तरह अपनी नॉर्मल लाइफ जी पाए, है ना, उसको साइकोलॉजिकल are improve कर रहे हो आप, उसको प्रिपेयर कर रहे हो, तो वो जो चीज़ें रहती हैं जो अपन सपोर्टिव इनिशिएटिव लेते हैं वो सारे ट्रीटमेंट किसके अंदर रहता है। रिहेबिलिटेशन करना मरीज़ का वो किसके अंदर रहता है, टर्सरी लेवल के अंदर रहता है। तो इसके अंदर अर्ली डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट हम सेकेंडरी के अंदर करेंगे, हेल्थ प्रमोशन करते हैं और स्पेसिफिक प्रोटेक्शन देते हैं लाइक इम्यूनाइजेशन वगैरह, तो ये किसके अंदर आती हैं, ये आता है प्राइमरी प्रिवेंशन के अंदर। अर्ली डायग्नोसिस भी सेकेंडरी के अंदर आएगा, रिहेबिलिटेशन टर्सरी के अंदर आता है, हेल्थ एजुकेशन अपन जो है प्राइमरी प्रिवेंशन या प्राइमोडियल प्रिवेंशन के अंदर भी देते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, Which of the following communicable disease can found by Schick test? Schick test जो है ये किसका डायग्नोसिस टेस्ट होता है? पर्ट्यूसिस का, डिप्थीरिया का, या इन्फ्लुएंजा का, या चिकन पॉक्स का। जो चिकन पॉक्स का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है वेरिसेला जोस्टर, और वही क्या करवाता है? हर्पीज जोस्टर। इन्फ्लुएंजा सबसे शॉर्टेस्ट इंक्यूबेशन पीरियड वायरल बीमारी होती है ये, है ना। डिप्थीरिया जो होता है इसका जो डायग्नोसिस टेस्ट रहता है वो रहता है सिक टेस्ट। डिप्थीरिया को अपन सिक टेस्ट के द्वारा डायग्नोस करते हैं। पर्ट्यूसिस को अपन हंड्रेड डे कफ या फिर वूपिंग कफ के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, what is the meaning of DOTS? DOTS क्या मीनिंग रहता है? Direct observe total short course, direct observe treatment short course, directly observe treatment several course, directly observe treatment short course. जो ऑप्शन डी के अंदर लिखा है ये क्या है? डॉट्स की फुल फॉर्म है, है ना। Direct directly observe treatment short course जो है ये डॉट्स की फुल फॉर्म है। डॉट्स आया कब था? 1992 के अंदर क्या हुआ था? रिवाइज्ड नेशनल ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम आया था, है ना, आर एन डी पी आया था। इसके अंदर डॉट्स को इंक्लूड किया था क्योंकि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही थी, ट्यूबरक्लोसिस कंट्रोल प्रोग्राम जो था उसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रही थी कि लोगों को नाइन मंथ का जो कंप्लीट ट्यूबरक्लोसिस का कोर्स रहता है वो कंसिस्टेंट लेना होता है, बीच में ब्रेक नहीं लेना होता है। तो लोग जो क्या करते थे बीच में ब्रेक कर देते थे और फिर वापस स्टार्ट करते। अगर आप बीच में ब्रेक करते हो तो आपको जीरो से ट्रीटमेंट स्टार्ट करना पड़ता है। ऐसी कंडीशन में उन्होंने डॉट्स को इन्वॉल्व किया revise national tuber tuberculosis control programme के अंदर आर इस डॉट्स को इंक्लूड किया। और डॉट्स के अंदर क्या था, जो पेरिफेरल हेल्थ अपनी जो होती है ए एन एम और जो आंगनवाड़ी के अंदर जो रहते हैं, जो ए एन एम होती थी वो क्या करती थी, अपने ऑब्जर्वेशन में डायरेक्टली सामने बैठा के मरीज़ को ट्रीटमेंट देती थी, टैबलेट देती थी। वो क्या था, डॉट्स था, है ना, directly observe treatment course therapy थी। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, when the child survival and safe motherhood programme was launched, है ना, जो है C S S C S S M जो प्रोग्राम है, child survival and safe motherhood programme है, ये कब आया था? तो ये भी 1992 के अंदर आया था। इसका जो पर्पज़ था कि ये प्रोग्राम क्यों लॉन्च किया था, तो जो इन्फेंट और मोर्टेलिटी है ना, infant and maternal, infant and maternal mortality को कम करना है ना, मोर्टेलिटी को डिक्रीज़ करना जो इसका पर्पज़ था किसका, child survival and safe motherhood जो प्रोग्राम था 1992 के अंदर आया था। इसका जो पर्पज़ था कि इन्फेंट और मदर की जो डेथ रेट है उसको क्या करना था, कम करना इसका जो पर्पज़ था। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, what is the interval between first and second dose of DPT and OPV. यहाँ पे डीपीटी या ओपीवी मेंशन है, अगर नहीं भी हो तब भी आपको दो वैक्सीन के बीच में अगर इंटरवल पूछे तो फोर वीक या वन मंथ से ज़्यादा होना चाहिए, है ना। तो less than one month, more than one month, more than six month और लेस देन, तो सिक्स मंथ वाले तो ऑप्शन क्या है, पहले से ही काट दो। तो मोर देन वन मंथ जो होते हैं वो क्या करना है, दो वैक्सीन के बीच में इतना इंटरवल आपको रखना है। अगर आपको सेम वैक्सीन आपको लगानी है तो एक मंथ का आपको गैप रखना है, लेकिन अगर अलग अलग वैक्सीन है तो आप सेम डे लगा सकते हो, इसमें कोई इश्यू नहीं है। मान लो मैं O P V same day पिला रही हूँ, हेपेटाइटिस लगा रही हूँ और बी सी जी लगा रही हूँ, तो ये तीनों अलग अलग है, इसको सेम डे लगा सकते हो। लेकिन सेम वैक्सीन को जो है अगर देना है आपको तो एक महीने का गैप रखना है। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, EPI was launched in, है ना, ईपीआई जो है एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन है, ये कब लॉन्च हुआ था इंडिया के अंदर? तो ये तो सबको पता है 1978 के अंदर लॉन्च हुआ था और इसको वापस रीनेम्ड करके 1985 के अंदर इसको क्या बना दिया था? यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। क्या बना दिया था? यूपीआई, है ना। जो अपन यूपीआई आईडी करते हैं फ़ोन पे वाली वो नहीं है, ये क्या है? Universal programme of immunisation start कर दिया था 1985 के अंदर और 1978 के अंदर क्या आया था? ईपीआई। तो आज के लिए इतने ही एमसीक्यू। अगर आपको ये कंटेंट समझ में आ रहा है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। नेक्स्ट हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद।